Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu Dear 6th class आज हम सिखेंगे Exercise No. 8.3 ये हैं हमारा Lecture No. 610 Exercise No. 8.3 पहला कॉस्चिन Which one is greater? Which is greater? 0.3 और 0.4 हमें बताना है 0.3 और 0.4 में कौन बड़ा है? सबसे हम पहले देखेंगे 0.3 0.3 में 1s की position पे हैं place पे हैं 0 और tenth की place पे हैं 3 3 by 10 0.4 में 1s की place पे हैं 0 और tenths की place पे हैं 4 4 by 10, यहां पर हम compare करेंगे, देखे, 0, 0, same, 3 by 10, 4 by 10, यहां पर सीरे लगता है कि 4 by 10 बढ़ा है, Since the tenth place of 0.4 is greater than 0.3, therefore 0.4 is greater than 0.3, इसी तरह से बागे parts आपको करने है, और एक part दिखाएंगे आपको, जैसे for example L, 3.3 और 3.300, 3.3, पहले हम इसमें place value निकालेंगे, Once की place पे हैं 3, 10 की place पे हैं 3 by 10, इसी तरह 3.300, Once की place पे हैं 3, 10th की place पे हैं 3 by 10, 100 की place पे हैं 0 by 100, और 1000 की place पे हैं 0 by 1000, अब compare करेंगे 3 3 same 3 by 10 same 3 by 10 यह दोनों भी same यहाँ पर कुछ नहीं है यहाँ पर इनका value भी है 0 that is also nothing अब यह इसका मतलब यह दोनों आपस में balance है since since once place and tenths place of 3.3 and 3.300 are same therefore 3.3 is equal to 3.300 0 और एक part हम करेंगे last वाल पर देखिए ओपर 1.52 या 2.05 1.52 one के place पे हैं ones के place पे हैं 1 tenths के place पे हैं 5 by 10 100 के place पे हैं 2 by 100 इसके बाद 2.05 ones place पे हैं 2 10s की प्लेस पे हैं 0 by 10 and 100 की प्लेस पे हैं 5 by 100 यहाँ परफ कंपेर किजी पहले ही पुजिशन 1s की पुजिशन पे है 2 बड़ा इसलिए यहाँ जाने की जूरत नहीं है पहले ही स्टेप पे देख हमें पता चलता है since 1s place of 2.05 is greater than 1.52 therefore 2.05 is greater than 1.52 बाकी parts आप इसी तरह से कीजिए इंशाला हम next exercise लेकर फिर आपके पास आएंगे तब तक के लिए अल्ला हाफ़िज